हेलो एवरीवन, welcome back. तो आशा करता हूँ आप सभी लोग काफ़ी अच्छे से होंगे और अपना ध्यान काफ़ी अच्छे से रह- रख रहे होंगे। आसपास के लोगों को बता भी रहे होंगे कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट, उससे क्या क्या परेशानी हो सकती है और किस किस तरीके से बचा जा सकता है। सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजर, मास्क, इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करें। जब भी बाहर निकले मास्क का तो बहुत ज़्यादा यूज़ करें। हो सके तो मतलब अगर थोड़ा बाहर निकल के थोड़ा दूर ही कहीं क्यों ना जा रहे हो, वहाँ के लिए भी आप मास्क का यूज़ करें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जैसे जैसे इस टाइम पे कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़ रहे हैं। तो शुरू करते हैं हम अपना editorial discussion. सबसे पहले जो editorial discussion है ये तमिलनाडु का इसमें रेफरेंस लिया गया है और बताया गया है कि लॉन्ग टाइम का जो लॉकडाउन रहा या जितने भी अभी तक के जो हमारे स्टेप्स लिए गए थे इकोनॉमिक रिवाइवल से पहले, जैसे डिमोनेटाइजेशन और वो, तो उनकी वजह से क्या इम्पैक्ट पड़ा, क्या असेसमेंट अभी हमें करना है और कोविड नाइन्टीन को भी रिलेट लेके हमें एक असेसमेंट बनाना पड़ेगा कि किस तरीके से रिवाइव कर सकते हैं। और इसमें बताया गया है कि जो लेबर पार्टिसिपेशन रेट है तमिलनाडु में वो किन किन फैक्टर्स की वजह से इतना कम हुआ है और क्या क्या चैलेंजेस आज के टाइम पे ये इंडस्ट्रीज फेस कर रही हैं। तो उसमें एक शिवकाशी जो एक जगह है तमिलनाडु में जहाँ पे सबसे ज़्यादा फायर वर्क, फायर क्रैकर्स वगैरह का काम होता है, तो उसका भी एक एग्जाम्पल लेके समझाया गया है। तो शुरू करते हैं। काफ़ी अच्छा आज का ये editorial है, काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, इकोनॉमिक टर्म्स काफ़ी हैं तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उसकी वजह से। तो शुरू करते हैं अपना editorial. तो उससे पहले एक बार हम तमिलनाडु को, तमिलनाडु की एक बार जगह देख लेते हैं कहाँ पर है तमिलनाडु। ये बेसिकली साउथ इंडिया में है और जो नेबरिंग स्टेट है वो आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और केरला है। तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है और 38 डिस्ट्रिक्ट्स हैं और फॉर्म हुआ था ये 1950 में, 26 जनवरी 1950 को फॉर्म हुआ था। गवर्नर हैं बन, बनवारी लाल पुरोहित, चीफ मिनिस्टर हैं एडापडी के पलानी स्वामी, ए I D M के हैं और डिप्टी डिप्टी सीएम हैं पनीर सेल्वम। यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है, पार्लियामेंट लोकसभा की 39 सीट्स हैं, राज्यसभा की 18 सीट हैं, लिटरेसी रेट 80.33% है और सेक्स रेशियो 996 जो काफी ज्यादा अच्छा है, 996 ओवर 1000 मेल्स जो काफी अच्छा है। और कोस्ट लाइन एरिया 1076 किलोमीटर यानी कि हजार से ऊपर का कोस्ट, कोस्टल एरिया है। और पास, पास ही में जो इंटरनेशनल कंट्री है बोल सकते हैं वो श्रीलंका है, जो कि पाक स्ट्रेट और पा, पाक बे के थ्रू जुड़ती है, मतलब एक साथ में जो लिंकेज है वो उसके थ्रू है। तो शुरू करते हैं editorial, क्या दिया गया है। बेसिकली बोला जा रहा है कि पेंडेमिक ने इकोनॉमीज को डिस्टर्ब कर दिया है all over the world, across the world, और बहुत ज़्यादा अच्छा खासा इस पे एम्प्लॉयमेंट पे इसका असर देखा जा रहा है ड्यू टू लॉकडाउन और जो पुराने जो हमारे स्टेप्स थे उसकी वजह से भी। तो अभी ज़रूरी हो गया है कि पेंडेमिक के टाइम पे हम एक एक चीज़ों को अच्छे से analysis करें और एक कंपैरेटिव असेसमेंट बनाएं, जैसे उन्हीं के साथ जो अभी रिसेंट में इकोनॉमी के लिए जो शौक रहे, जैसे कि डिमोनेटाइजेशन रहा या जीएसटी वगैरह रहा, क्योंकि इनकी वजह से इंडिया की अच्छी खासी जो जीडीपी थी वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा उस जीडीपी पे। और अभी हम अच्छे से रिवाइव भी नहीं कर पाए थे अपनी इकोनॉमी को, और अभी फिर ये कोविड नाइन्टीन और लॉकडाउन, तो इसकी वजह से तमिलनाडु को बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट देख फेस करना पड़ रहा है। और जो वहाँ का लेबर पार्टिसिपेशन रेट है, यानी कि लेबर पार्टिसिपेशन रेट का मतलब है those who are willing to work, यानी कि जो काम कर रहे हैं या जॉब ढूंढ रहे हैं वो सब एक लेबर फोर्स के अंडर आते हैं, उसी को लेबर पार्टिसिपेशन रेट कहते हैं। और ये कंटिन्यू काफ़ी टाइम से गिर रहा है वहाँ पे, और लॉकडाउन में तो बहुत ज़्यादा एकदम से इसमें शार्प डिक्लाइन आया और काफ़ी स्लो रेट रहा मई में भी, क्योंकि मई से क्या था अनलॉक स्टार्ट हो गया था, उसके बावजूद भी जो एक पेस था वो काफ़ी स्लो रहा, एकदम से जो बढ़ना चाहिए था, मतलब लॉकडाउन में तो चलो सारा काम बंद था, पूरी तरीके से इकोनॉमिक एक्टिविटीज बैन थी, पूरी तरीके से बंद था, लेकिन अनलॉक के साथ साथ धीरे धीरे चीज़ें खुलने लगी थी, लेकिन उसके हिसाब से जो एक असेसमेंट लगाया गया था उसके बाद भी एलपीआर जो था, लेबर पार्टिसिपेशन रेट, वो स्लो रहा। रीज़न यही है कि लोगों में थोड़ा फियर है, थोड़ा हेसिटेट हैं अभी भी वो बाहर निकलने से, और ज़्यादा जो इम्पैक्ट देखने को मिला लॉकडाउन की वजह से वो ये था कि माइग्रेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिला। माइग्रेट जो माइग्रेंट वर्कर्स थे वो अपने होम स्टेट जा चुके हैं और वो अब वापस भी नहीं आ पा रहे हैं due to lack of transport and communication. ये एक तरीके से बॉटल नेक बन चुके हैं कम्युनिकेशन, क्योंकि इंफॉर्मेशन पास नहीं हो पा रही है और लोग वापस आ भी नहीं पा रहे हैं, तो एक तरीके से ये बॉटल नेक है। और, और जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ है वो इतनी अच्छे से अभी रिवाइव नहीं हुई है कि वो जो हमारे लेबर हैं, जो माइग्रेंट्स हैं, जो अपने होम टाउन जा सकें, वो वापस आ वापस आएँ और एक तरीके से वो वापस से इकोनॉमी में साथ दें। तो ये जो ड्रॉप है ये मई में फास्टर रहा, मतलब अर्बन एरियाज में काफ़ी रहा, और मेल्स में ज़्यादातर जो था, मतलब as per the records in the month of May in in urban areas this is the drop in unemployment rate is more among the males. और सेम उस तरीके का ही uh, देखा जाए तो रूरल एरिया में भी देखा गया, और जो डिक्लाइन है एलपीआर का वो अर्बन एरियाज में कम कम है, मतलब वॉज लेस। एलपीआर बेसिकली अभी बताया ही पार्टिसिपेशन रेशियो होता है जिसमें अनएम्प्लॉयड और एम्प्लॉयड दोनों आ जाते हैं, तो इसकी वजह से जो डिक्लाइन है uh, जो काफ़ी कम है पार्टिसिपेशन रेशियो, तो वो मेल्स में ही ज़्यादा देखा जा रहा है, और जिनकी हाई एजुकेशन है उनमें थोड़ा कम इसका इफेक्ट पड़ा है। बेसिकली कहा जाए जो स्किल्ड वर्कर्स हैं उनको इतना ज़्यादा फेस नहीं करना पड़ा है, जो सेमी स्किल्ड वर्कर्स रहे हैं या बिल्कुल भी अनस्किल्ड वर्क फोर्स है उसको बहुत ज़्यादा इसकी वजह से फेस करना पड़ा है, उनमें एलपीआर ज़्यादा देखने को मिल रहा है, मतलब उनका ज़्यादा एलपीआर जो है वो बहुत ज़्यादा लेस है। As per the CMI data.
वो सजेस्ट कर रहा है कि 2016 से जो स्टेडी डेक्लाइन रहा है तमिलनाडु एलपीआर में, और जो जहाँ वर्क लेबर फोर्स जो बेसिकली अनएम्प्लॉयमेंट इंडिकेटर को दर्शाता है, क्योंकि वो एक इंडस्ट्रियल एरिया, इंडस्ट्रियल स्टेट है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ हैं, जितनी भी मैकेनिकल इंडस्ट्रीज़ हम बोल सकते हैं वो बेसिकली ज़्यादातर तमिलनाडु में ही है। तो वहाँ का जो एम्प्लॉयमेंट इंडिकेटर्स है वो बेसिकली पंद्रह साल से जो एज होती है वहाँ से काउंट करना स्टार्ट करते हैं, और जो वैसे ग्लोबल एलपीआर रेशो है वो सिक्सटीन सोलह साल के से स्टार्ट करते हैं, लेकिन यहाँ तमिलनाडु में पंद्रह साल से और उससे ऊपर की जो कैटेगरीज होती हैं बेसिकली जो एम्प्लॉयड हैं या अनएम्प्लॉयड हैं, जो जॉब ढूंढ रहे हैं, वो सब वहाँ का ये तमिलनाडु का एलपीआर है, ठीक है। वहाँ के जो इंडिकेटर्स हैं ये अनएम्प्लॉयड हो, अनएम्प्लॉयड, एम्प्लॉयड, ये सब। और बाकी जो डिमोनेटाइजेशन रहा वो उसका डिमोनेटाइजेशन का इतना खासा रूरल और अर्बन एरिया पे एलपीआर रेशियो पे इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा था, लेकिन जीएसटी का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा था नेगेटिवली। एलपीआर रेशियो काफ़ी ज़्यादा कम हो गया था। बेसिकली एलपीआर रेशियो जो है वो ज़्यादा होना चाहिए। वो एलपीआर रेशियो अगर ज़्यादा होता है तो वो दिखाता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, वो गुड साइन है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए कि वहाँ पे लोग विलिंग हैं काम करने के लिए। और वहीं एलपीआर रेशियो अगर कम होगा तो यानी कि लोग काम करना ही नहीं चाहते हैं, पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहे हैं, यानी कि लेबर फोर्स जो पार्टिसिपेशन रेट है वो काफ़ी कम है। तो एलपीआर अगर कम है तो वो बहुत ज़्यादा वर्सन है वहाँ की स्टेट, और अगर ज़्यादा है तो वो गुड साइन है। अगर इमीडिएट इफेक्ट देखा जाए कोविड नाइन्टीन के बाद, जो लॉकडाउन के बाद देखने को मिला, तो जो सिग्निफिकेंट डिक्लाइन रहा है एलपीआर का, वो रूरल और अर्बन दोनों सेक्टर में बराबर देखने को मिला है। ये नहीं कह सकते कि अर्बन इससे ज़्यादा फेस किया है। वहीं अगर बात करें गुजरात, महाराष्ट्र, तो वहाँ पे भी चीज़ें गिरी हैं, लेकिन वहाँ पे क्या था, जो अर्बन एम्प्लॉयमेंट रेट था वो तमिलनाडु में ज़्यादा गिरा despite of Gujarat and Maharashtra. और कर्नाटका में और तेलंगाना में जो basically software new economy hub माने जाते हैं कर्नाटक एंड तेलंगाना, वहाँ पे भी एक शार्प डिक्लाइन रहा एलपीआर में। और जबकि कर्नाटका ने थोड़ा सा अपने में मतलब एक राइज देखा, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे भी एक राइज रहा। और खासकर ज़्यादातर स्टेट्स में जो रूरल लेबर पार्टिसिपेशन है वो प्रोबेबिलिटी मतलब क्या रहा, जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की वजह से रूरल एरियाज में लेबर पार्टिसिपेशन थोड़ा सा अप हुआ है। और बा, बात ये भी है वहाँ पे इसलिए भी अप रहा है क्योंकि जो माइग्रेंट्स वर्कर हैं वो बेसिकली वापस गए हैं रूरल एरियाज में ही अपने होम टाउन्स वगैरह में, तो इस वजह से भी वहाँ का जो रूरल लेबर लेबर पार्टिसिपेशन है वो वहाँ पे हाई रहा। लेकिन तमिलनाडु में वो अप्रैल और मई के टाइम पे रूरल लेबर पार्टिसिपेशन वो भी काफ़ी कम रहा। और बताया जा रहा है जो इकोनॉमिक शॉक जो तमिलनाडु फेस कर रहा है या लॉन्ग टर्म जो डिक्लाइन हो रहा है एलपीआर में, उसके पीछे जो रीजन है वो एक तो डिमोनेटाइजेशन और इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी और जो इंडस्ट्री स्पेसिफिक इश्यूज रहे हैं जैसे टाइटनिंग रेगुलेटरी इन्वायरमेंट, जो इन्वायरमेंट पॉलिसीज नहीं बनाई गई हैं उनकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जो टाइटन कर दिए गए हैं इंडस्ट्री को काफ़ी ज़्यादा फेस करना पड़ा है। और जो ग्रोइंग इंटरनेशनल कंपटीशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा इनको क्या कहते हैं एक तरीके से एक हिंड्रेंस क्रिएट करता है इकोनॉमिक इंटरनेशनल कंपटीशन। और बाकी चाइना तो करता ही है क्योंकि चाइना काफ़ी ज़्यादा सस्ते में चीज़ें देता है, तो नेबरिंग कंट्रीज से जो हमारा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट डालता है वहाँ के एलपीआर पे भी। और जो बेसिकली एग्जाम एग्जाम्पल के लिए सेवाकाशी फायरवर्क्स का ही लिया है, उन, उसमें मल्टी डायमेंशनल कैरेक्टर चैलेंजेस जो फेस कर रही हैं सेवाकाशी जो फायर क्रैकर्स इंडस्ट्रीज हैं वो बेसिकली करीब 90 परसेंट सेवाकाशी में ही इन पूरे ऑल ओवर कंट्री का जो फायरवर्क्स प्रोडक्शन है वो सेवाकाशी में ही होता है। और उनको वो किस किस जो तीन चैलेंज बेसिकली इसमें बताए गए हैं वो तीन चैलेंजेस हैं। एक तो boycott of polluting industries and products, जो पॉल्यूशन क्रिएट कर रही हैं उन इन, इन, उन इंडस्ट्रीज का रिसेंटली एक ट्रेंड भी हुआ था बॉयकॉट करने का, तो वो उस वजह से एक पहला चैलेंज तो यही है। दूसरा चैलेंज ये है कि जो रेगुलेटरी इन्वायरमेंट थे, जैसे बैन कर दिया गया बेरियम नाइट्रेट को यूज करने के लिए फायर क्रैकर्स में, तो वो उसने भी काफ़ी ज़्यादा एक चैलेंज क्रिएट किया, हिंड्रेंस क्रिएट किया। और तीसरा था जो इलीगल इंपोर्ट हो रहा था चाइना से चीपर फायरवर्क्स, वो कहीं ना कहीं कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ा रहा था, तो वो भी एक दिक्कत क्रिएट कर रहा था। ऐसा नहीं है कि ये खाली फायर क्रैकर्स से रिलेटेड इश्यूज थे तो वो वही फेस कर रहे होंगे, सेम ऐसे ही इश्यूज जो बाकी के इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स हैं जैसे तिरुपुर, एरोड, करूर बेल्ट, रानीपट, वेल्लोर, वहाँ पे भी सिमिलर चेंजेस देखने को मिले इंडस्ट्रियल एरियाज में। और बताया जा रहा है कि एमएसएमई का शटडाउन करना on the basis of environment environmental challenges, यानी कि इन्वायरमेंट के एक नाम लेके एमएसएमई को बंद कर देना, वो एक पूरी तरीके से जस्टिफाई नहीं है। हमारी जो गवर्नमेंट है या कोर्ट है वो भी इसको अवॉइड करती है, इतना ध्यान नहीं देती है इन चीज़ों को। वो भी एक जो उनके आ, बोल सकते हैं वो अनप्लीजेंट स्टेटमेंट आते हैं in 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 favouring to MSMEs, यानी कि वो फेवर नहीं करते हैं, वो अगेंस्ट में होते हैं, अनप्लीजेंट होते हैं उनके लिए जो इंडस्ट्रीज वगैरह हैं, जो जो भी हमारे गवर्नमेंट और कोर्ट के जो स्टेटमेंट आते हैं, जो बेसिकली सीधे सीधे इम्पैक्ट डालती हैं लोकल इकोनॉमी पे, इन्वायरमेंट पे। और बेसिकली बात यही है कि क्या कहते हैं, वो अपना स्टेटमेंट तो दे देते हैं, लेकिन उस पर क्या क्या होता है, जो इन्वायरमेंट के लिए स्टेटमेंट आया बेसिकली उसके बाद भी कौन सा इन्वायरमेंट ज़्यादा सुधरता है, कहाँ जितना ज़्यादा इम्प्रूव आता है। तो यही चीज़ें बताई हैं कि क्या कहते हैं जो इम्पैक्ट है बैन बैन का, वो बेसिकली लोकल इकोनॉमी और इन्वायरमेंट पर उतना ही असर डाल रहा है जितना क्या कहते हैं जो इन चीज़ों को अवॉइड अवॉइड किया, यानी कि ये अनरिजॉल्व रहे इश्यूज, इन्वायरमेंटल डैमेज वगैरह, उतने के बाद उसके बाद भी इन्वायरमेंट डैमेज हो रहा है, तो कुछ खासा स्टेटमेंट का असर देखने को मिलता नहीं है। और इस स्टेटमेंट अगर लिया, चलो हित के लिए लिया, लेकिन वो जब काम जब बन ही नहीं रहा है तो फिर क्या फ़ायदा उस स्टेटमेंट का। तो थोड़ा सा इस चीज़ का ही देख लिया जाए करे कि लोकल इकोनॉमी जो है वो कम से कम सुधर तो रही है, इन्वायरमेंट पर जब इतना खासा असर नहीं पड़ रहा है। तो यही सब बातें थी। और जो अभी का जो ओवरऑल इकोनॉमिक सिनेरियो है, जो अभी जो चल रहा है, जो एक अनइंटरप्टेड है, जो अभी पता ही नहीं है, वो बेसिकली एक सिल्वर लाइनिंग क्रिएट कर रहा है। जो अभी क्राइसिस हम उसे इंटरप्रेट नहीं कर पा रहे हैं, जो बहुत ज़्यादा एक वास्ट अपना एक रूप ले सकता है बहुत ज़्यादा, तो उसको अभी अभी से analysis करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इस पेंडेमिक के टाइम पे इंडिया का जो डिपेंडेंसी अदर कंट्री पे वो काफ़ी कम करनी पड़ेगी। और बेसिकली ये अभी गलवान वैली के इशू की वजह से काफ़ी ज़्यादा इसमें एक पुश मिला है, जो क्या कहते हैं, इसने काफ़ी रिजॉल्व कर दिया है। जो एक ट्रेंडिंग स्टार्ट हुआ था बॉयकॉट चाइनीज गुड्स, इसकी वजह से क्या है, एक गवर्नमेंट को भी एक पुश मिला है कि वो अपनी सप्लाई चेन जो क्रिटिकल प्रोडक्ट्स हैं जो हम दूसरे फॉरेन कंट्रीज पे कम डिपेंडेंट हो सकते हैं वो फॉर्म कर सकती है। और जो जो स्टेट्स बेसिकली इस टाइम पे जो अडेप्ट कर लेंगे क्विक शिफ्टिंग, मतलब एकदम से जो इकोनॉमिक करंट्स वगैरह की वजह से अगर अपने आप को क्विक उन्होंने बदल बदलाव ले लिया अपने पॉलिसीज वगैरह में, तो वो जल्दी रिकवर कर जाएँगी as per the writer. Okay, next हमारा जो editorial है बेसिकली वो मनरेगा पे, मनरेगा के ऊपर है। मनरेगा जो हमारी जो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme थी वो 2006 में लॉन्च की गई थी by the Manmohan Singh, that time prime minister. और मिनिस्ट्री जो है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर आती है। 2 फरवरी 2006 को लॉन्च हुई लॉन्च हुई थी और अभी इसका स्टेटस वो इनफोर्स है, यानी कि एक्टिव है। और जो इसको एक सोशल मेजर बोला गया था जो कि गारंटी करता था राइट टू वर्क के लिए। और ये the key tenet of his of this social measure and labour law is that the local government will have to legally provide at least 100 days of wage employment in rural India to enhance their quality of life. यानी कि रूरल जो गवर्नमेंट वगैरह है, रूरल लोकल गवर्नमेंट जो है बेसिकली वो 100 दिन का रोजगार प्रोवाइड कराएँगी रूरल एरियाज में, जिससे उनकी क्वालिटी में इन्हेंस आए। यानी कि जो पुअर फैमिलीज वगैरह हैं, जो पुअर हाउस होल्ड्स वगैरह हैं, उनको 100 दिन का तो वो काम देंगी ही साल में। काफ़ी अच्छी स्कीम है, काफ़ी अच्छा सोशल मेजर है, काफ़ी मतलब बहुत बड़ी स्कीम भी है। तो उसी में एक अभी बोला जा रहा है कि थोड़ा एक्सटेंशन लेना चाहिए, जहाँ पे पेंडिंग पेंडेमिक की वजह से सब कुछ बंद पड़ा है, काम बचा नहीं है। रूरल, अगर हम रूरल पे ज़्यादा फोकस करेंगे तो हमारी इकोनॉमी जल्दी रिवाइव करेगी।
और ये बात सच भी है क्योंकि हमारा जितना भी माइग्रेंट फोर्स है या वर्क फोर्स है वो अभी रूरल एरिया में जा चुका है, तो हम अभी उन पर ध्यान देंगे तभी हमारी इकोनॉमी एकदम से रिकवर कर सकती है। तो उसी चीज़ के लिए बोला जा रहा है कि एक्सटेंशन लेना चाहिए, क्योंकि रिसेंटली अगर देखा जाए फाइंडिंग्स में आया करीब 8.4 लाख जो पुअर हाउस होल्ड थे उन्होंने करीब 80 दिन का काम अपना कर लिया है, यानी कि 100 दिन की जो लिमिट होती है उसमें 80 दिन का वो अभी तक कर चुके हैं। और करीब 1.4 लाख 1.4 lakh people completed their full quota, यानी कि उनका पूरे तरीके से पूरा कोटा हो चुका है और अभी सिर्फ जुलाई स्टार्ट हुआ है, यानी कि मई और जून तक उनका 100 डेज भी वर्क कंप्लीट हो चुका है 1.4 लाख जो वर्कर्स हैं। इसके बाद क्या होगा, ये क्या उन्हें पैसा मिल पाएगा, क्योंकि वो काम कुछ है नहीं है और कुछ करने को मिल नहीं रहा है, और जो उनका जो नरेगा स्कीम के थ्रू उनको जो वर्क मिलता था वो भी अब ख़त्म हो चुका है, तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा एक दिक्कत आने वाली बात है। तो इस चीज़ पे गवर्नमेंट को एक्सटेंशन देना चाहिए। तो एक अच्छे राइटिंग के लिए आप शुरू इस तरीके से ही कर सकते हैं। और जो जिस तरीके से ये लिखा गया है ये पूरे एक आंसर राइटिंग की ही तरह है। आप अगर इसे लिखना स्टार्ट करें तो ये पूरा एक आंसर है। अगर क्वेश्चन यही बनता है, अगर क्वेश्चन यही रहता है, जैसे कि MNREGA is important in the rescue of the poor during a time of distress, explain. तो आप शुरू इस तरीके से कर सकते हैं, पहले डाटा दे सकते हैं, 8.4 lakh poor household have completed at least 80 days of the 100 day limit of work under the MNREGA and 1.4 lakh among those have completed the full quota should come as no surprise. तो ये मैंने खुद uh, एक आंसर की फॉर्म में लिखा है, तो आप इसको रेफरेंस लेके अपना भी आंसर लिख सकते हैं और अच्छा अगर आप लिख सकते हैं, अगर आपको और अच्छे पॉइंट्स पता हो तो आप अंडर कमेंट सेक्शन में जाकर अपना एक आंसर पोस्ट कर सकते हैं। और क्वेश्चन यही क्वेश्चन यही है, MNREGA is important in the rescue of the poor during a time of distress, explain. Okay, next हम चलते हैं अपना with the economy reeling after extending lockdowns, यानी कि लॉकडाउन के खुलने के बाद जो पेंडेमिक है, जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, जो लेबरर्स हैं, जिन्होंने अपनी जॉब खो दी है अर्बन एरियाज में, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा खासा ह्यूज रिलीफ प्रोवाइड की इस इस मनरेगा स्कीम ने उन पुअर फैमिलीज के लिए जिन्होंने अपना पूरा रोजगार खो दिया, तो उनके लिए काफ़ी थे। तो उसी को देखते हुए जो गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है एक्सटेंड करने का अब इनटू द मानसून सीजन, यानी कि मानसून तक बेसिकली गवर्नमेंट ने मनरेगा स्कीम को बढ़ा दिया है, भले ही उनका 100 दिन का काम पूरा क्यों ना हो गया हो, तो उसको ये बेनिफिट काफ़ी अच्छा रहेगा हाउस होल्ड्स को, उनको बहुत अच्छा क्या कहते हैं, एक एक तरीके से कह सकते हैं एक ह्यूज रिलीफ मिलेगी, एक बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगी इस चीज़ से। और इस बार का फेयरली गुड मानसून जो है वो भी एक हेल्प करेगा मोर एग्रीकल्चर जॉब्स को प्रोवाइड कराने में बियॉन्ड द मनरेगा। अगर किसी का वर्क भी कंप्लीट हो गया, वो मनरेगा में और नहीं वर्क करना चाहता है, तो बेसिकली ये है कि इस बार का मानसून काफ़ी अच्छा है, तो एग्रीकल्चर जो जॉब्स हैं वो काफ़ी अच्छी मिलेंगी।
बट जो डिमांड है वर्क की वो उसको बढ़ते हुए देखते हुए एक एक्सटेंशन देना चाहिए गवर्नमेंट को भी beyond the hundred days that days should be extended. और थोड़ा इनके जो डेली वेज होता है, यानी कि जो इनका वेजेस है, जो जो एक डेली वेज वगैरह है, मतलब हंड्रेड डेज का जो एक वेजेस वन काउंट होता है, जो एक एवरेज वेज है, उसमें भी एक इजाफा करना चाहिए, क्योंकि अभी ये रिवर्स माइग्रेशन की वजह से जो जो वेज है वो वैसी ही बहुत ज़्यादा एवरेज वैल्यू उसकी बहुत ज़्यादा कम आ चुकी है, अगर ओवरऑल पूरे नेशनल इनकम में अगर उसके साथ देखें तो। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि एक एक्सटेंशन देना और एक वेज में भी एक्सटेंड करना। तो यही है कि इवन मोर इम्पेरेटिव, अगर ये सब चीज़ें होती हैं तो मनरेगा स्कीम जो है वो काफ़ी ज़्यादा और इम्पेरेटिव होगी और ज़्यादा अच्छी से वर्क कर पाएगी। और जो इंश्योरेंस जो भी रूरल डेवलपर्स हैं, जिन्होंने क्या कहते हैं, जिनका क्रॉप फेलियर हो जाता है, जिनको एग्रेशन एग्रेरियन क्राइसिस आई है, उसमें हमेशा से मनरेगा एक अच्छा खासा मतलब एक तरीके से एक्टेड एज अ इंश्योरेंस उनके लिए काफ़ी अच्छे से ये इंश्योरेंस की तरह स्कीम रही है ओवर द डिकेड्स अगो, जब से भी ये लॉन्च हुई है, यानी कि 2006 से जब से ये लॉन्च हुई है। तो जो क्रॉप फेलियर जो किसान थे उनके लिए, एग्रीरियन क्राइसिस जिन पे आ जाता था उनके लिए काफ़ी अच्छे एक रिवाइवल के लिए ये काफ़ी अच्छी स्कीम स्कीम है। तो अगर देखा जाए कोविड नाइन्टीन से पहले भी जो डिमांड और कंजम्पशन में जो फॉल आया है उसकी वजह से भी क्या है, हमारी इकोनॉमी कंस्ट्रेन हो गई है, यानी कि सिकुड़ चुकी है। अगर हम इस इंश्योरेंस स्कीम को और अच्छे से यूटिलाइज करें तो ये एक तरीके से धक्का दे सकती है रूरल डेवलपमेंट को, और जो जो पोटेंशियली जो प्रॉब्लम अराइज हो रही हैं उनको भी कहीं ना कहीं हद तक दूर कर सकती है। हमें इन सब के इन सब की क्या कहते हैं, एक जो स्कीम है इसके इम्प्लीमेंटेशन में एक जो भी क्या कहते हैं एक कंप्रेहेंसिव स्टडी करनी चाहिए, इसके फेलियर्स को देखना चाहिए, इसके सक्सेस को देखना चाहिए, उस सबको एक एक क्रक्स बना के हमें एक अर्बन इंडिया के लिए भी इस तरह की एक जॉब गारंटी स्कीम प्लान करनी चाहिए, क्योंकि रूरल पे पूरा ध्यान देना भी कहीं हद तक सही नहीं है, क्योंकि जो अर्बन एरियाज में जिन्होंने अपनी लॉ जॉब गंवा दी है उनके लिए क्या, उनके लिए भी तो कुछ होना चाहिए। रूरल के लिए मनरेगा है लेकिन अर्बन के लिए तो कुछ भी नहीं है इस तरह की इंश्योरेंस वगैरह scheme. Insurance in the sense insurance of the work, insurance of the job, तो उस केसेस में अर्बन के पास एक भी स्कीम नहीं है। तो इस तरीके के तो म्यूनिसिपैलिटी म्यूनिसिपैलिटी को इस पे वर्क करना चाहिए, जो बेसिकली फॉस्टर करेगा, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हायर कर सकते हैं, और जो आराम से सैनिटेशन वर्कर है या रोड रोडों का जो बनाना बनाना होता है म्यूनिसिपैलिटी के थ्रू, उसके थ्रू अगर वर्क किया जाए, एक हंड्रेड डे की गारंटी अगर अर्बन में भी दी जाए तो बहुत ज़्यादा एक बूम मिलेगा इकोनॉमी को, और हम अपनी जो हमारी जो ध्वस्त हो चुकी है इकोनॉमी को उसको रिकवर कर सकते हैं।
So last uh, line is that an extension of the 100 day limit and comprehensive implementation of the scheme in rural areas can be the first step. तो ये हमारा एक पहला स्टेप हो सकता है। Here we conclude that, ये हमारा लास्ट कंक्लूजन था। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं। ये इन्वायरमेंट से रिलेटेड editorial है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इन्वायरमेंट से रिलेटेड एग्जाम में बहुत खासकर पूछा जाता है क्योंकि इतना ज़्यादा लाइमलाइट में चीज़ें रह नहीं पाती हैं, बैक स्टेज ही रह जाती हैं। तो ऐसे एडिटोरियल्स पे काफ़ी अच्छा खासा ध्यान रहना चाहिए और अच्छे से पढ़ना भी चाहिए कि क्या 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 चीज़ें बोली जा रही हैं। तो यही बोला जा रहा है कि अभी रिसेंट में जो प्रोजेक्ट को, अ, मिनिस्ट्री, इन्वायरमेंटल मिनिस्ट्री ने नोट दिया है, यानी कि उन्हें सहमति दे दी गई है, उनका क्लियरेंस दे दिया गया है, वो ज़्यादातर किसी फॉरेस्ट हैबिटेट में है वो सारे प्रोजेक्ट ज़्यादातर, वो बहुत ज़्यादा, और वो फॉरेस्ट एरियाज जो हैं वो क्रिटिकल हैं पहले से ही, वहाँ पे पहले से ही क्रिटिकली, अ, उनको एक रिजर्व के तौर पे रखा गया है, और फॉरेस्ट रिजर्व है या कोई टाइगर रिजर्व है, उस, उस, उन एरियाज में प्रोजेक्ट्स को, अ, क्लियरेंस देना ये कहाँ तक मतलब एक तरीके से अच्छी चीज़ है। हम अगर एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से देखते हैं, अगर सस्टेनेबली देखें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं हम उसके थ्रू भी देखें, तो ये कहाँ तक एक, अ, इस तरह का क्लियरेंस देना ये कहाँ तक कंसिडर करता है कि गवर्नमेंट एनवायरनमेंट को लेके चल रही है। और रिसेंटली ड्राफ्ट के लिए जो भी इशू क्रिएट हुए हैं, ड्राफ्ट की क्या था, अ, जो इसमें थोड़ा चेंज करने के लिए एक ड्राफ्ट लाया गया, तो उस पर, अ, वो मांगे गए थे लोगों से कि अपने राय दे सकते हैं, तो उसकी जो डेडलाइन थी वो काफ़ी कम थी, अभी ख़त्म होने वाली थी, लेकिन अभी, अ, उसकी deadline basically, wait a minute, उसकी उसकी डेडलाइन जून 30 थी, उसको अभी, अ, जो इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट का नोटिफिकेशन आया उसके अकॉर्डिंग जून 30 हमारी डेडलाइन थी, उसको अभी, अ, दिल्ली हाई कोर्ट ने उसको एक्सटेंड कर दिया है अब अगस्त तक। तो ये चलो अच्छा है कि जुडिशरी ने इसमें अपना रोल निभाया, क्योंकि इतनी जल्दी, इतनी जल्दी क्या कहते हैं किसी को भी ड्राफ्ट के लिए हम, अ, अपने वो नहीं दे सकते हैं सुझाव वगैरह, बहुत ज़्यादा एक लंबा प्रोसेस होना चाहिए, थोड़ा थोड़ा, इतनी जल्दी भी ना करे, इतनी ज़्यादा एफिशिएंसी भी नहीं फिर भी मिल पाएगी अगर जल्दी वर्क भी कर रही है गवर्नमेंट, तो थोड़ा सा अच्छे से चीज़ों को एनालिसिस करे, उसके बाद जो भी बिल वगैरह आते हैं उसको ड्राफ्ट तभी करे वो। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना। अ, कैची लाइन है, few countries are witnessing such severe direct and indirect devastation on account of COVID nineteen pandemic as India. Her answer में आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं, कोई भी अगर इन्वायरमेंट से रिलेटेड या किसी भी उससे, अ, अ, रिलेटेड अगर आपको आंसर लिखना स्टार्ट करना है तो वही कि, अ, सीवियर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेवास्टेशन मिल रहा है देखने का कोविड नाइन्टीन, अ, पेंडेमिक की वजह से, अ, सेम इन इंडिया। अभी हम क्या है जो रूट कॉजेज वगैरह हैं उस पर हम अभी इतना ज़्यादा ध्यान दे नहीं रहे हैं।
कि हम कितने वनरेबल हैं, उसको झेल पाएँगे या नहीं। हमारी जो वनरेबिलिटी है अभी जो है वो सिर्फ यहाँ तक ही सीमित रह गई है कि फूड अवेलेबल है या नहीं, हेल्थ केयर अवेलेबल है, हाउसिंग है या नहीं। बट हमें अगर ग्लोबल डेवलपमेंट मॉडल को देखना है तो हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं कहीं ना कहीं जो इन्वायरमेंट है उसके साथ हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, उसको हम कभी लेते ही नहीं है अपने वनरेबिलिटी, जो हमारी वनरेबिलिटीज हैं उसमें कभी कंसिडर ही नहीं करते हैं। तो इन्वायरमेंट रेजिलियंस जो है और लिमिटलेस इकोनॉमिक ग्रोथ है या वेल्थ एक्यूमुलेशन है, हम इन इनके ऊपर कभी बात ही नहीं करते हैं वनरेबिलिटी के बेसिस पर अगर हम बात करें तो सिर्फ हमारा वो फूड, हेल्थ केयर और हाउसिंग हाउसिंग तक ही वनरेबिलिटी रह जाती है। जबकि हमें इस चीज़ पे भी पूरा फोकस रखना चाहिए कि खाली इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ाने से हम इन्वायरमेंट पे इन्वायरमेंट पे ध्यान दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। जो हमारी वेल्थ एक्यूमुलेट हो रही है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूटेड है ही नहीं है, जिसकी वजह से एक तरीके का डिवाइड क्रिएट होता जा रहा है पूरे ऑल ओवर कंट्री में। तो वही चीज़ है कि जो जितने भी बढ़ते हुए जो डिस्ट्रक्शन है वेल वाइल्ड हैबिटेट्स के लिए, फॉरेस्ट के लिए, डाइवर्सिफाइड फूड सिस्टम के लिए, अर्बनाइजेशन की वजह से, माइनिंग की वजह से, इंडस्ट्री की वजह से, तो क्या हो रहा है, जो पैथोजेंस हैं वो कन्फाइंड नहीं रह पा रहे हैं एनिमल्स या प्लांट्स तक ही, वो अब बाहर निकल के आने लगे हैं जो पैथोजेंस हैं वो, और इन्फेक्ट कर रहे हैं ह्यूमंस को। तो कहीं ना कहीं ये जो कोविड नाइन्टीन है या जो भी नई नई जैसे मलेरिया है, मलेरिया भी काफ़ी ज़्यादा एक प्रोलॉन्ग बीम प्रोलॉन्ग बीमारी है, मतलब काफ़ी टाइम से चलती आ रही है और ये अ, अपने आप को म्यूटेनाइजेशन के थ्रू और ज़्यादा अपने आप को इवॉल्व कर रहा है मलेरिया। तो ये कहीं ना कहीं सिर्फ इसी वजह से है कि हम अपने फॉरेस्ट पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, वाइल्ड हैबिटेट्स को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, जो हमारे फूड सिस्टम है उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, और अर्बनाइजेशन की वजह से सारा डिस्ट्रॉय हो रहा है, माइनिंग की वजह से, एक्टिविटीज़ की वजह से, पॉल्यूशन की वजह से हम पूरे एनवायरनमेंट को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो पैथोजेंस हैं वो सीधे डायरेक्ट अब इन्फेक्ट करने लगे हैं ह्यूमंस को। ये पहले कहाँ तक सिर्फ एनिमल्स और प्लांट्स तक ही सीमित रहते थे, अब ये इन ह्यूमंस को इन्फेक्ट करने लगे हैं। तो वही तो और वजह बताई गई है ये जो एक्सपेंशन है मोनोकल्चर क्रॉपिंग, यानी कि सेम क्रॉपिंग जो एक लार्ज लैंड फॉर्म पे, यानी कि लंबे एरिया में जो एक तरीके की क्रॉप होती है वो, लाइव स्टॉक फार्मिंग सिस्टम और ह्यूमन सेटलमेंट जो बहुत ज़्यादा डेंस होते जा रहे हैं, नैरो डाइट्स यानी कि क्रॉप्स पे, मीट के ऊपर हमारी जो डाइट डिपेंडेंट हो गई है सिर्फ कुछ ही डाइट पे, ये तो ये कहीं ना कहीं बायोडाइवर्सिटी को भी कम कर रही है। और जो हमारा डिस्टेंस बैरियर्स है, यानी कि जो रेजिलियंस क्रिएट करते थे ह्यूमन स्पीसीज और डोमेस्टिकेट प्लांट्स और एनिमल्स के साथ जो पैथोजेंस का एक जो बैरियर था वो कहीं ना कहीं वो नैरो होता जा रहा है इस तरीके की अ, हमारे कल्चर की वजह से, मतलब कल्चर तो नहीं कहेंगे, बेसिकली हमारे लाइफस्टाइल की वजह से, जो रिसेंट का लाइफस्टाइल जो हमारा आता जा रहा है, monoculture cropping, livestock farming system और नैरो डाइट और कोमोडिटी क्रॉप्स और मीट वगैरह, इसके ऊपर डेंस ह्यूमन सेटलमेंट्स, इसकी वजह से जो हमारा जो बैरियर था, जो बीच का जो एक हिंड्रेंस था या बीच का जो लाइन था, जो गैप था पैथोजेंस और इन सब के बीच में, ह्यूमन स्पेसीज और डोमेस्टिक प्लांट और एनिमल्स के साथ, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कम होता जा रहा है, जिसकी वजह से जो वायरस हैं या पैथोजेंस हैं, जो वायरस पैथोजेंस हैं वो ट्रिगर कर रहे हैं सीधे सीधे एक नई नई एपिडेमिक्स, नए नए बीमारियाँ निकलती हुई आ रही हैं। तो कहीं ना कहीं ये सिर्फ इन्वायरमेंट में छेड़छाड़ की वजह से है और हमें इससे लेसन लेना चाहिए। गवर्नमेंट को भी इस चीज़ों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, उन्हें लेसन लेना चाहिए इस चीज़ में कि ये कहीं ना कहीं हमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालेंगे। बट लॉकडाउन के टाइम पे अभी रिसेंट में क्या किया है, ministry of environment forest and climate change ने बहुत सारे ऐसे मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं, मल्टीपल माइनिंग प्रोजेक्ट्स, इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स रहे जिनको जिनको वाइल्ड लाइफ हैबिटेट्स में थे, जो कि जो कि वहाँ के जो सस्टेनिंग फॉरेस्ट हैं उनको ख़त्म कर रहे हैं, उनको नोट दे दिया गया है। कुछ हैं जैसे कि इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ये दिबांग वैली में है अरुणाचल प्रदेश के, coal mining in Assam, Dehing Patkai elephant reserve है वहाँ पर आसाम में, diamond mining Panna forested belt में मध्य प्रदेश में, और कोल फायर्ड पावर प्लांट ये अडानी को दिया गया है उड़ीसा का ता, तालाबीरा फॉरेस्ट में, और limestone mine in Gir national park Gujarat में, geo technical investigation in the Sharavathi lion tailed macaque sanctuary in Karnataka. तो ये सारे जो क्रिटिकली वाइल्ड लाइफ हैबिटेट्स हैं हमारे, उन उनमें ही इनको नोट दे दिया गया है और बताया जा रहा है कि इनकी जो क्या कहते हैं जो प्रपोजल है वो 10 मिनट के अंदर ही एक्सेप्ट कर लिया गया बाय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। कोई कॉन्ट्रवेंशन नहीं दिया गया, यानी कि कोई इंटरवेंशन नहीं रहा, वहाँ के लोगों से कुछ पूछा नहीं है, कोई अच्छे से इम्पैक्ट जो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट होना चाहिए वो कहीं ना कहीं चूका है। और यार चूका ही है अगर 10 मिनट में प्रपोजल तुम एक्सेप्ट कर पा रहे हो, वो भी इन्वायरमेंट से रिलेटेड, तो अथॉरिटीज़ ने क्या किया, सीधे सीधे एक तरीके से नोट दे दिया है। तो तो ये जो जो भी हमारे जो पब्लिक कंसल्टेशन वगैरह रहते हैं जो पेंडेमिक के टाइम पे या लॉकडाउन के टाइम पे जो ज़रूरी भी थे वो कहीं तो वो मीनिंगफुल ही नहीं रहे हैं, उनका कोई मीनिंग ही नहीं रहा है अगर पब्लिक से भी कंसल्टेशन की गई है तो इनमें, क्योंकि दस मिनट के अंदर प्रपोजल रेडी कर दिया गया। और जो और जो नया इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट था उसके लिए जो डेडलाइन थी जिसमें बेसिकली हमारे ओपिनियन मांगे थे क्या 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 किस तरीके का होना चाहिए, उसकी डेडलाइन 30 जून थी, उसको बढ़ा के अब दिल्ली गवर्नमेंट, दिल्ली हाई कोर्ट ने इसमें इंटरवेंशन किया, तब जाके इसको बढ़ाया गया है। और ड्राफ्ट में सीधे सीधे बताया जा रहा है कि जो कुछ एनवायरमेंट अप्रूवल्स होंगे वो बाद में भी लिए जा सकते हैं, लेकिन जो वर्क है वो पहले स्टार्ट हो जाया करेगा। यानी कि starting a project before obtaining environment approval will no longer be a violation. यानी कि अगर प्रोजेक्ट स्टार्ट कर देना इन्वायरमेंटल अप्रूवल से पहले वो एक वायलेशन नहीं होगा, उसको रेगुलराइज किया जाएगा एज अ पोस्ट फैक्टो। यानी कि शुरुआत कर दो और इन्वायरमेंट अप्रूवल मिला नहीं तो ये कहाँ तक जस्टिफाइड है। चलो खैर क्या कह सकते हैं। अगला है पब्लिक हियरिंग्स वर रिडल्ड। पब्लिक जो हियरिंग्स होती हैं उनको एक उलझा दिया जाता है, उनकी प्रॉब्लम्स को उलझा दिया जाता है। मेन फोकस जिन बातों पे होना चाहिए, मेन कंटेंट पे जो बात होनी चाहिए उन पर बात होती ही नहीं है। जो अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए उन पर बात होती नहीं है, उनको उलझा दिया जाता है। तो पब्लिक हियरिंग्स भी कहीं ना कहीं एक तरीके से नल एंड वॉइड रहती हैं, वो इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हो पाती हैं।
इंस्टीड ऑफ स्ट्रेंथनिंग देम, उन्हें मजबूत करने की जगह पे जो नोटिफिकेशन है वो एग्जेम्प्ट करेगा जो बहुत सारे प्रोडक्ट प्रोजेक्ट्स हैं उनकी हियरिंग से भी, जिनको डेजिग्नेट कर दिया जाएगा। अगर उन्हें स्ट्रेटेजिक का दर्जा दे दिया जाता है उन प्रोजेक्ट्स को तो उनकी हियरिंग भी नहीं होगी। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स होंगे जो बहुत ज़्यादा आगे जाके लोगों के सामने सिर्फ इस तरीके के पेश कर दिया जाएगा कि ये स्ट्रेटेजिक हैं, उनके सामने कुछ चीज़ें लेके नहीं आएंगे, उनका कोई क्या कहते हैं पब्लिक डोमेन में कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं दी जाएगी कि वो कितने उनका उनको सिक्योर क्लियरेंस दिया भी है या नहीं दिया या क्या, क्या चीज़ें रही हैं। तो ये कहीं ना कहीं जो ड्राफ्ट है ये काफ़ी बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस क्रिएट करता है इन्वायरमेंट के लिए। बट जो डिमांड है इन्वायरमेंटलिस्ट की वो अभी तक सुनी ही नहीं गई है। उनको वर्चुअली सुना गया है, लेकिन वो जो कंडीशन है जो सेफ गार्ड का है वो दिखा रहा है कि सीधे सीधे ये इग्नोर कर रहे हैं जितने भी ये इन्वायरमेंट के लिए अगर सेफ गार्ड लेके चल रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं इग्नोर कर रहे हैं। Safeguarding the environment and frontline community seems nowhere on the government's agenda, यानी कि जो गवर्नमेंट का एजेंडा है उसमें एनवायरमेंट को लेके कोई एक अच्छा खासा सेफ गार्ड वाला स्टेप दिखाई नहीं दे रहा है। The sum effect of all the moves will further environmental degradation, यानी कि अगर ये आ, हमारा ड्राफ्ट बिल जो है ये अगर आ, पास भी होता है तो ये साफ दिखाता है कि अगले आने वाले टाइम में फ्यूचर में जो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन है वो कितना हद तक बढ़ेगा, बहुत ज़्यादा आगे तक ये इन्वायरमेंट डिग्रेडेशन बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालेगा। हाँ, माना आत्मनिर्भर बनना है, लेकिन अगर इस तरीके से चले तो ये बहुत ज़्यादा एंडेंजर करेगा हैबिटेट को, लाइफ्स को, इंटेंसिफाई करेगा हमारी वनरेबिलिटी जो है इन्फेक्शन डिसीजेस के लिए। कहीं ना कहीं इन्फेक्शन डिसीजेस और ज़्यादा बढ़ेंगी, सोशियो इकोनॉमिक एक शॉक अलग निकल के आएगा, बहुत ज़्यादा डिवीजन क्रिएट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस क्रिएट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा नई नई बीमारियां सामने आएंगी। बताया जाता है कि जो परमाफ्रॉस्ट होता है, परमाफ्रॉस्ट बेसिकली हमारा जो आर्कटिक रीजन है वो बर्फ से ढका हुआ है, तो उस बर्फ के उस बर्फ के उस एरिया को परमाफ्रॉस्ट बोलते हैं। आप अच्छे से टेक्निकली इसको अच्छे से परमाफ्रॉस्ट को बाद में भी समझाया जाता है, लेकिन अभी मोटी भाषा में समझिए कि आर्कटिक रीजन का जो बर्फ से ढका हुआ एरिया है उसको परमाफ्रॉस्ट बोलते हैं। उनकी थिलिंग लाइनिंग है, यानी कि जो ऊपर बर्फ है उसके नीचे जो पानी है उसको परमाफ्रॉस्ट बोला गया। वो अभी ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या है, वो उसमें जो हमारा परमाफ्रॉस्ट है वो मेल्ट हो रहा है, उसकी वजह से जो मीथेन है उसका ज़्यादा बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंट पे अफेक्ट पड़ रहा है, यानी कि मीथेन वहाँ से बहुत ज़्यादा रिलीज हो रहा है। जो हम जो हम नॉर्मली अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ या जो भी हमारी इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ की वजह से जो मीथेन प्रोड्यूस अभी हम करते हैं उससे कहीं ज़्यादा, उससे डबल से भी ज़्यादा वहाँ से खुद ही रिलीज हो जाएगा अगर परमाफ्रॉस्ट अगर मेल्ट होने शुरू हो जाते हैं तो।
तो वही चीज़ है कि हम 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 माना आत्मनिर्भर की तरफ बढ़ रहे हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इस तरीके के डिसीजंस लेके आगे बढ़ना ये कहीं ना कहीं इंडेंजर करता है अपने हमारे आने वाले हैबिटेट को, हमारी लाइफ को, हमारे सस्टेनेबल गोल्स को, हमारी जो वनरेबिलिटी है इन्फेक्शियस डिसीज को, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कम होंगी, ये बहुत ज़्यादा शौक डालेंगे। तो एक बार हम आसाम, एमपी, गुजरात और कर्नाटका के एक बार लोकेशन देख लेते हैं। वेट अ मिनट। आसाम के अगर हम आसपास देखें तो जो बॉर्डरिंग कंट्रीज़ हैं, वो स्टेट्स हैं, सॉरी, जो बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं वो अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम है, त्रिपुरा है और मेघालय है। आसाम यानी कि जितनी भी हमारे सेवन सिस्टर्स हैं नॉर्थ ईस्ट की जो स्टेट्स हैं उनके साथ अपनी बाउंड्री टच करता है आसाम। ओके, नेक्स्ट हमारा गुजरात। गुजरात बॉर्डर टच करता है राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, महाराष्ट्र से और union territories Dadra and Nagar Dadra and Nagar and Daman and Diu. और मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश करता है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़। तो मध्य प्रदेश झारखंड से सीधा टच नहीं करता है, याद रखना है, ठीक है। ओके, और बाकी हम तेलंगाना अगर देखते हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, इधर छत्तीसगढ़ और उड़ीसा टच नहीं करता है। अच्छे से ध्यान रखना है, तेलंगाना का बॉर्डर उड़ीसा से टच नहीं होता है। तो बस यही सब चीज़ें थी, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। एक बार जाके आप इनके जो जो सेक्स रेशियो या जीडीपी वगैरह का जो मतलब एक बेसिक डाटा हो सक होता है वो एक बार आप इनका रिवाइज कर लीजिएगा। Thank you, that's all for the today. I hope आपको अच्छा लगा होगा लेक्चर। अच्छा लगा हो तो लाइक करना और शेयर करना, सब्सक्राइब भी करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बस सपोर्ट चाहिए, ऐसी आने वाले टाइम में थोड़े और इम्प्रूव के साथ वीडियो वीडियोस आती रहेंगी। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए इस लेक्चर की तो आप जाके telegram पे सर्च कर सकते हैं studywithvc, और वहाँ से चैनल को ज्वाइन करके आप वहाँ से पीडीएफ आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.